हरे कृष्णा, कैसे हैं आप सभी? I believe आप सब बढ़िया होंगे। आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल टॉपिक है। <laughs> आज की रीडिंग में हम देखेंगे आपके स्पाउस जब रोमांटिक हो रहे होंगे और बट आप बड़े Childish हो रहे होंगे तो मतलब वो कैसे रोमांस करेंगे आपके साथ। <laughs> बड़ा प्यारा टॉपिक है। तो आज की इस रीडिंग में हमें देखने वाले हैं। Let's see क्या रीडिंग आती है आप लोगों के लिए, आप सबके लिए। चलिए देखते हैं। किसी को भी पेड Tarot Readings करवाने के लिए या फिर टैरो कोर्स सीखने के लिए अगर आपने कांटेक्ट करना है तो जो वीडियो में नंबर नज़र आ रहा है आपको, इसी नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो और आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी नंबर मिल जाएगा, ठीक है। और मैं अपना नंबर कहीं नहीं देती हूँ, सिर्फ वीडियो में या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। दोनों ही वीडियो डिस्क्रिप्शन में तो ज़रूर होता है टाइम स्टैम्प्स के वहाँ, ठीक है। तो आप व्हाट्सअप कर सकते हो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो, ठीक है। चलिए। Pile one and pile two के लिए कार्ड्स निकालते हैं। पहले हम पाइल सिलेक्शन करते हैं। भगवान का नाम लेते रहिए। भगवान का नाम तो मतलब ली लीजिए जितना ले सकते हो, जैसे ले सकते हो, जहाँ ले सकते हो, हर वक्त बस लेते रहो, ठीक है। कहने की ज़रूरत ही ना पड़े, आप बस लेते रहो। ओह ठीक है। Pile one and pile two अलग से कार्ड्स आए हैं। पाइल वन के लिए जो आ रहा है वो ये है फाइव ऑफ कॉइन्स, ठीक है। फाइव ऑफ कॉइन्स आ रहा है आपके लिए। यहाँ से आप देख सकते हो ये छोटी सी एक लड़की है जो कि बड़ी सैड है और यहाँ बैठी हुई है बड़ी ठंड में, वो भी कहीं किसी आउटडोर उसमें। तो कुछ इमोशंस, इमोशनल एनर्जी आ रही है यहाँ से। और किंग ऑफ कप्स, ये थोड़ी एंग्री एनर्जी आ रही है ना यहाँ, थोड़ा फेस देखकर ही आपको पता चल रहा होगा, थोड़ी एंग्री ना, थोड़ी चिड़ चिड़चिड़ाहट, एंग्री, थोड़ी एंग्री मोड नज़र आ रहा है यहाँ, थोड़ा सैड मूड और यहाँ थोड़ा एंग्री मूड। तो ये तो कार्ड्स की एनर्जी है, आपकी रीडिंग क्या आएगी वो तो अलग बात है, लेकिन ये एनर्जी ये कार्ड्स की नज़र आ रही है, ठीक है। तो देख लीजिए आपको कौन सा यहाँ से अट्रैक्ट कर रहा है, फाइव ऑफ कॉइन्स कर रहा है या किंग ऑफ कप्स कर रहा है। एक आ रहा है माइनर अरकाना और एक आ रहा है कोर्ट कार्ड, ठीक है। दोनों अलग अलग कार्ड्स हैं, तो आप देख लीजिए आपको कौन सा अट्रैक्ट कर रहा है।
ये थोड़ा रेनी वाइब दे रहा है, ये थोड़ा विंटर सीज़न की वाइब दे रहा है ये वाला। हम्म, ये समर समर रेनी के बीच का, ये विंटर, विंटर्स, कंप्लीट विंटर्स, ऐसा सीजन्स भी आ रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो देख लीजिए, अगर आपने अपने बर्थ मंथ के अकॉर्डिंगली सिलेक्ट करना है तो यहाँ से लाइव सिलेक्शन हो रहा है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। मैं धीरे धीरे ही बताऊँगी, ठीक है, जिससे कि आपको अच्छे से समझ आए। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। देख लीजिए आपका कौन सा पाइल है, मैं मिलूँगी आपको आपकी रीडिंग में। राधे राधे पायलवान। चलिए देखते हैं, जब आपके स्पाउस रोमांटिक मूड में होंगे लेकिन आप बड़े Childish हो रहे होंगे तो उस वक्त वो आपके साथ रोमांस कैसे करेंगे। <laughs> बड़ा क्यूट और बड़ा प्यारा टॉपिक है। पहले हम कुछ कार्ड शफल कर लेते हैं आप लोग, आप सबके लिए, और भगवान का नाम फिर लेंगे, फिर उसके बाद रीडिंग शुरू करेंगे, ठीक है। चलिए एक साथ लेते हैं प्रभु का नाम। <clears throat> Okay, the moon and the sun. आपकी रीडिंग देखकर तो मेरे को एक सीरियल याद आ गया, दिया और बाती हम। <laughs> देखा होगा अगर आपने कभी देखा हो, बड़ा ही पॉपुलर सीरियल था ये, बहुत ज़्यादा स्टार प्लस पे I think so ये आता था, काफ़ी पुराना। मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है आप दोनों की जोड़ी कुछ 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 <laughs> ऐसी होगी, ठीक है। चलो देखते हैं। <clears throat> जो एनर्जी आ रही है वो ये आ रही है कि ना you are very depressed. Depressed मतलब वो वो वाला डिप्रेस्ड नहीं, मतलब थोड़ा सा ना आ, आपको डांट पड़ गई स्पाउस से। <laughs> आपके स्पाउस ने आपको किसी चीज़ पे डांट दिया, ठीक है। अब जब डांट दिया, देखो भाई ऐसा थोड़ी होता है कि जो प्यार करते हैं वो डांटते नहीं, बल्कि जो प्यार करते हैं ना उनसे जब डांट पड़ती है और फिर वही अच्छे से मनाते भी हैं, है ना, उनसे नखरे करने में भी मज़ा आता है। तो हुई होगी कोई बात, अब ये तो देखेंगे नहीं क्या बात हुई है, तो जो भी बात हुई है बस आपको डांट दिया उन्होंने। अब उनको भी ये चीज़ थोड़ी ही देर में रियलाइज़ हुई कि यार मैंने कुछ ज़्यादा ज़ोर की तो नहीं डांट दिया, तो थोड़े थोड़े आपके पास आए। अब जब देख रहे हैं तो घर में तो आप कहीं दिख नहीं रहे, घर के बाहर आप नज़र आ रहे हो, मतलब थोड़ा कोई वरांडा टाइप होगा या कोई खिड़की होगी या फिर कोई बैकयार्ड मान लीजिए, या फिर ऐसे थोड़ा गेट के बाहर ऐसा खड़े हो गए, आसपास के लोगों को, माहौल को देख रहे हो, थोड़ा ऐसा है, ठीक है। तो अब जब ये आपके पास आ रहे हैं, आपको देख रहे हैं, आपका ना मुंह थोड़ा ख़राब सा हो रखा है और you are having something some like soft like stuff, कुछ है आपके पास, लाइक सॉफ्ट बॉल। कुछ लोगों की ना आदत होती है, जैसे कभी-कभी ना हम बड़े परेशान होते हैं ना तो हम क्या करते हैं, कुछ ऐसे ना रबर की बॉल्स आती हैं, बड़ी सॉफ्ट बॉल्स आती हैं, तो उससे ऐसे ऐसे ना एक्यूप्रेशर ऐसा करने लग जाते हैं, ऐसे ऐसे। तो उससे क्या, उससे स्ट्रेस में रिलीफ मिलता है। मतलब अगर आप ऐसा बॉल को करोगे ना तो थोड़ा सा रिलीफ मिलेगा। अगर आपकी ऐसी कोई आदत है या फिर कोई बुक रीडिंग की आदत है या फिर ऐसी मतलब थोड़ा सा ना क्या है, आप अपने आंसू छुपाने के लिए ना अपना दुपट्टा या अपना शॉल वगैरह लिया, और अगर ये विंटर सीज़न है तो डेफिनेटली आपने जैसे अभी आया आपके पास, if if you are wearing a jacket तो आपने उसकी टोपी लगा ली <laughs> जिससे कि ना आप उन्हें दिखो ना, आपका फेस उन्हें दिखे ना, ठीक है। एक तो अपने साइज़ से बड़ी जैकेट आप पहनते हो, मुझे क्यों ऐसा लग रहा है <laughs> तो अगर ऐसे ऐसे हैं, ऐसा नहीं हर कोई, हर कोई तो नहीं होगा, लेकिन हाँ कुछ ऐसे हैं जो अपने साइज़ से बड़ी जैकेट पहनते हैं, ठीक है। और या फिर आपने शॉल लपेट ली, या फिर ऐसा हो सकता है आपके हाथ में कोई चीज़ हो तो आप उनसे छुपा रहे हो, जैसे बच्चे होते हैं ना वैसे कुछ होने लग जाते हैं, छुपाने लग जाते हैं, अपना मुंह भी छुपाते हैं, अपनी चीज़ें भी छुपाते हैं, बिल्कुल ऐसा आप करने लग गए। तो अभी आप वो बड़े Childish वे में, ठीक है, Childish मूड में हो। अब वो जब आपको देख रहे हैं ना उनको हंसी तो आ रही है, लेकिन वो हंसेंगे तो आप और चिढ़ जाओगे। अब उनको पता है उनकी गलती भी है कि उन्होंने भाई ऐसे ही नहीं डांटना चाहिए ना। तो अब वो कह रहे हैं कि अरे आ जाओ चलो अंदर चलते हैं, काफ़ी मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि काफ़ी ठंड पड़ेगी आज रात को तो तो ऐसे ही थोड़ी बाहर रहोगे। चलो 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 अंदर चलते हैं। आप कह रहे हो तुम्हें मेरी चिंता करने की ना कोई ज़रूरत नहीं है, मैं जहाँ हूँ खुश हूँ और तुम्हारे सामने रहूँगी, तुम्हारे सामने रहूँगा तो मुझे और गुस्सा आएगा तुम्हारा फेस देख देख के। तो आप कह रहे हैं कोई बात नहीं, मैं ना अपना फेस ना ढक लूँगा, मैं फेस पैक लगा लूँगा, फेस मास्क लगा लूँगा, फिर तुम्हें दिखूँगा नहीं ना, तुम्हें दिखूँगी नहीं, तो चलो अंदर चलते हैं। आप अड़ गए, मैं नहीं जाऊँगी अंदर, मैं मेरे को नहीं जाना है, मेरे को छोड़ दो, मेरे को नहीं जाना। आप बैठ गए, आप खड़े हुए थे, आप बैठ गए, मेरे को नहीं जाना है ना, मेरे को छोड़ दो। कह रहे नहीं चलोगे, नहीं चलोगे। आप जैसे बैठे हो ना, आपको वैसे ही उठा लिया। <laughs> आपको वैसे ही उठा लिया, ठीक है। और जब आपको उठा के लेकर जा रहे हैं तो आप कुछ बोल नहीं रहे हो, मुंह तो आपका ख़राब हो ही चुका है, आपका मूड बिल्कुल। तो आपको बिठाया और कह रहे हैं कि ये ना हेल्थ के साथ कोई खिलवाड़ करने की ज़रूरत नहीं है, गुस्सा हो कोई बात नहीं, रहो कुछ देर तक, लेकिन कुछ कुछ ही देर तक, ऐसा नहीं कि बस गुस्सा ही बैठे रहो मुझसे। अच्छा एक बात बताओ, अगर तुम ये करोगे, देखते हैं ना उन्होंने किस चीज़ पे डांटा यार, देखना ही पड़ेगा किस चीज़ पे डांट दिया उन्होंने आपको, है देखें तो ज़रा लेंगे तो इनकी क्लास तो लें ज़रा अच्छी वाली, है क्यों डांटा आपको, क्यों डांटा है? Ten of cups, okay yes. पता है क्या बात हुई होगी, एक तो ना आप ना भूख के मामले में बहुत वो करते हो, खाने पीने के मामले में बड़े नखरेबाज नखरेबाज हो आप। आप में से कुछ लोग हैं यार ऐसे बड़े Childish से ना, अब हर कोई तो नहीं होगा, जिस जो होगा ना उसके साथ ही ये रीडिंग रेजोनेट करेगी कि थोड़ी सी देर हुई, कोई काम हुआ, मैं बाद में खाना खा लूँगी, मैं बाद में खाना खा लूँगा। बच्चे को सुला रहे हो, नहीं अभी मुझे नहीं खाना, अभी बस इसको बेबी को सुला दो। अब सुलाते सुलाते ना कितना टाइम हो जाए। माएँ तो क्या करती हैं, बच्चे को गोद में ले लेती हैं और खा लेती हैं और फिर बच्चे को भी सुला लेती हैं। ऐसा थोड़ी कि बच्चे को सुलाने के चक्कर में अपना खाना ही छोड़ दोगे तो बच्चे को कैसे पोषण दोगे, है ना। तो उनको हो सकता है अभी आप एक न्यूली मदर बने हो या फिर अभी आप बेबी नहीं हुआ हो तो आपकी एक आदत हो खाने को टालने की, अपनी हेल्थ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करने की, काम के चक्कर में, वर्क के चक्कर में और अदर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के चक्कर में। तो आज उन्होंने उन्होंने ये चीज़ नोटिस करी, उन्होंने डांट दिया कि ऐसे चलता रहा ना तो फिर तुम देख लेना, घर में ना चीज़ें आनी बंद हो जाएंगी, सारे ना रखना फिर उपवास, कोई नहीं खाएगा, तुम नहीं खाओगे तो कोई नहीं खाएगा इस घर में फिर, अगर यही सब चलता रहा तो। तो मतलब उस चीज़ से ना उन्होंने ज़्यादा बोल दिया, मैं थोड़ा तेज़ आवाज़ में बोल दिया, तो इस उस वजह से आप थोड़ा सा चिढ़ गए, ठीक है, थोड़ा सा परेशान हो गए उनसे। अब कहने का तो उनका ठीक ही था, फ़र्ज़ बनता है भाई, अगर वो आपको टोकेंगे नहीं, कहेंगे नहीं तो आप तो करते रहोगे। तो अभी वो आपके लिए कुछ लेकर आए हैं, we have the ace of cups, ऐसा कुछ लेकर आए हैं और आपको दे रहे हैं। और खाली ग्लास लग रहा है, खाली ग्लास और उसमें एक, एक पेपर है। आपने देखा कि, कि क्या है ये? देखो तो एक स्माइली बनी हुई है और सॉरी लिखा हुआ है। अच्छा ये ना कभी कभी आपको बड़े क्यूट वे से भी सॉरी बोला करेंगे। जैसे फर्स्ट वे तो यही आ गया कि खाली ग्लास और उसमें एक छोटा सा पेपर और आपको लगा कुछ लेकर आए हैं, लेकिन वो आपके एक सॉरी लेकर आए हैं <laughs> कि पहले वो आपको इस कप ऑफ लव से आपको सॉरी बोलेंगे और इसी में फिर बढ़िया बढ़िया कुछ बनाकर आपको पिलाएंगे और आपके साथ पियेंगे भी। <laughs> लेकिन पहले आप उन्हें माफ़ कर दो। तो आपने पढ़ा और आपने उसी गिलास में डाल दिया, नहीं मुझे नहीं चाहिए, ले जाओ इसे वापस, मुझे नहीं पसंद आया, कुछ और लेकर आओ। तो अब आए हैं, खाली हाथ आए हैं और आकर आपकी गोदी में आकर लेट गए और आ, कह रहे हैं कि अच्छा ठीक है, इधर उधर हो रहे हैं, आप उन पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो कभी आपके राइट थाई पे आ रहे हैं, कभी लेफ़्ट थाई पे अपना सर रख रहे हैं, कभी लाइट थाई राइट थाई पे सर रख रहे हैं, मतलब ऐसा चल रहा है उनका, इधर उधर मूवमेंट चल रही है। तो ऐसा ना अभी वो उठे और आपको ना थोड़ा ऐसे करके, उन्होंने अपने हाथ ऐसे रखे और यहाँ पे अपना फेस रखा और ऐसे करके ना आपको देखने लग गए। अभी आपकी लैब पे ही हैं और आपको ऐसा देखने लगे, वो पेट के बल आ गए हैं, समझे आप, आपको ऐसे देखने लग गए और आपके ना ऐसे फेस को ऐसे हाथ लगाया तो आपने उनका हाथ ऐसे रख दिया और फिर उन्होंने हाथ लगाया तो जैसे ही आपको नहीं तो उन्होंने आपका ऐसे हाथ पकड़ लिया और कहा कि देखो ज़्यादा छेड़खानी करोगे ना तो फिर मैंने तुम्हें पूरा छेड़ देना है। <laughs> मैंने तुम्हें पूरा छेड़ देना, फिर तुम मुझे कुछ मत कहना, ठीक है, कि मैं बाहों में भर के तुम्हें सो गया या सो गई, ये मैंने तुम्हें सोने नहीं दिया, ये नहीं करने दिया, वो नहीं करने दिया, तुम्हें परेशान किया, ये मत मेरे को कंप्लेंट्स करना अपनी, ठीक है। तो अभी आपको थोड़ी सी हंसी आई, फिर आप कहते हो कि तुम्हें मेरी इतनी फ़िक्र क्यों है? फ़िक्र इतनी नहीं, इतनी बहुत फ़िक्र है तुम्हारी, पता है तुम बिल्कुल भी अपना ख्याल नहीं रखते हो, बिल्कुल भी नहीं। कुछ खाओगे नहीं ना तो अभी तो इतने हो, इतने भी नहीं रहोगे। और आपके वेट पे आपको कह रहे हैं, तो हो सकता है आप में से बहुत लोगों का वेट भी काफ़ी कम हो, ठीक है, तो इसीलिए वो आपको थोड़ा सा ना ऐसा बोल रहे हैं कि अभी देखो रो रो के क्या बुरा हाल कर लिया है, छोटी सी बात पर इतना मुंह बिल्कुल ऐसा हो गया, बिल्कुल है ना, बिल्कुल ऐसा पिचक गया बिल्कुल तुम्हारा मुंह है, ऐसे रोते हैं, ऐसे करते हैं, इधर आओ, अभी भी डांट रहे हो यार तुम। <laughs> अरे मैं नहीं डांट रहा, अच्छा इधर आओ, इधर आओ, ओली ओली ओई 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 <laughs> ऐसे आपको प्यार कर रहे हैं।
और रात हो चुकी है, काफ़ी रात हो चुकी है और अभी भी आपके यही सब चल रहे हैं टंटे, ठीक है। आपको ऐसा बाहों में लपेटे हुए हैं और कह रहे हैं, देखा मैंने तुम्हें कहा था ना मुझे बिल्कुल परेशान मत करो, तुम्हें सोने नहीं दूँगा, तुम्हें छोड़ूँगा नहीं, तुम्हें छोड़ूँगी नहीं। <laughs> आप उनका, उन सबने पीछा छुड़वा रहे हो कि वो आपको छोड़े, लेकिन वो कुछ छोड़ नहीं रहे हैं। और अभी ना आप कह रहे, आपने ना हो सकता है उनकी छाती पे, ठीक है, या फिर उनके हाथों पे ना उनको हल्का सा बाइट कर दिया हो, ठीक है। अभी डिपेंड्स आप उन्हें कहाँ बाइट करोगे, लेकिन आपने उनको बाइट कर दिया और वो आपको कह रहे तुम कुछ भी करो मेरे को नहीं फ़र्क पड़ता, मैं तो तुम्हें गले लगाए रखूँगा, ठीक है। तो अभी जब उन्होंने आपको गले लगाए रखा ना, थोड़ा सा आप शांत हुए और फिर उन्होंने कहा कि तो फिर क्या इरादा है, सुबह तक ऐसे ही रहना है या फिर सोना है अच्छे से? अगर हाँ मुझे सोना है अच्छे से, हटो, हाँ मतलब तुम्हारा भी मन कर तो रहा है मेरे से, मेरे गले लगने का बिल्कुल सुबह तक। अगर रहने दो, थक वक गए ना, थक वक गई तुम तो मेरे, मेरे सर ही चढ़ोगे, हाय मुझ मेरा सर दर्द हो रहा है, हाय मेरी नींद पूरी नहीं हुई, हाय मेरी छाती पे दर्द हो रहा है। <laughs> ये सब ड्रामे चलेंगे, खातिरदारी मेरे को ही तुम्हारी करनी पड़ेगी। तो इट्स बेटर तुम अपनी जगह सो, मैं अपनी जगह। नहीं नहीं जगह जुगह नहीं, मैं यहाँ पे सोऊँगा और तुम यहाँ पे, थोड़ा डिस्टेंस आज कम रख लेंगे बस, है ना, चलेगा ना। तो आप फिर अब बिल्कुल भी नहीं चलेगा, बिल्कुल भी नहीं चलेगा, ठीक है। अब इन केस अगर बेबी हुआ तो बेबी बीच में सोएँगे, सोएगा, ठीक है। और अगर बेबी नहीं हुआ तो डेफिनेटली वो आपको चिपक के सोएँगे। <laughs> तो मतलब यहाँ पे ना जैसे आप सोए, वो आपको देख रहे हैं और आप हल्का सा अपनी आँखें खोलते हो, उनको जीभ चढ़ाते हो और वो आपको हल्का सा ना ऐसे दूर से ऐसे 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 किसिंग रिएक्शन, ठीक है, ऐसे ऐसे आपको फ्लाइंग किस देते हैं, ठीक है। और देन आप अपना मुंह पलट के सो जाते हो। तो इस रीडिंग में, पूरी रीडिंग में क्या समझ आया है कि जब वो रोमांटिक मूड में हुआ करेंगे ना, आपको थोड़ा फाइट्स के दौरान या फिर किसी भी दौरान, जैसे ये तो यहाँ पे फाइट का आया है, तो अगर वो रोमांटिक मूड में हुआ करेंगे ना तो वो आपकी Childish वे को देखकर ही ना, मतलब समझ लीजिए वो आपसे शरारतें कर ही लिया करेंगे, शरारतें वो ऐसा कर ही लिया करेंगे, अपना रोमांस का जो वो तलब है ना वो पूरी कर ही लिया करेंगे, ठीक है। मतलब आपको उनका रोमांटिक साइड देखने के लिए ना बहुत आपको जतन करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप Childish वे में होगे ना तो वो और रोमांटिक होते जाएंगे, बल्कि ये, ये चीज़ होगी उनके साथ कि आप और गुस्सा हो रहे हो वो और रोमांटिक हो रहा है, <laughs> और Childish हो रहे हो वो और शरारती हो रहे हैं। तो मतलब ये इस पूरी रीडिंग में आया है, ठीक है। बहुत क्यूट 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 मोमेंट्स आए और मेरे को तो गिनने भी याद नहीं है कितने मोमेंट्स आ गए। I hope आप सबको याद हुआ होगा कि कौन कौन से यहाँ पे क्यूट मोमेंट्स आए। आपका बेस्ट क्यूट मोमेंट आपको कौन सा लगा मुझे ये भी बताइएगा आप सभी जो पाइल वन देख रहे हैं, क्योंकि आपकी रीडिंग में बहुत सारे क्यूट मोमेंट्स आए हैं जहाँ पर वो रोमांटिक मूड में थे और आप बड़े Childish फाइटिंग मूड में थे। <laughs> तो ये थी आज की रीडिंग। आई होप आप सबको बहुत अच्छी लगी होगी। बस मैं एक मैसेज निकालूंगी आज, पक्का मैं बस एक मैसेज निकालूंगी चैनल जो सबके लिए होगा, एक, ठीक है। देखते हैं क्या आता है वो एक मैसेज, ठीक है। वैसे तो बहुत सारे आ जाते हैं, कोई एक मैसेज देखते हैं। देखें तो आपके स्पाउस आपको क्या कहना चाहते हैं उस एक मैसेज से। ट्विंस? <laughs> मैं सच बताऊँ, मैं सच बताऊँ, यहाँ पे जब बेबी की एनर्जी आई थी ना, मेरे को ट्विंस की एनर्जी भी आई थी। लिटरली मुझे ट्विंस की एनर्जी आई थी, लेकिन मैंने बोला नहीं था। और देखो यहाँ पे ट्विंस आ गए हैं। लिटरली हो सकता है आपके स्पाउस की ये एक ड्रीम हो कि उनके बेबी ट्विंस हो, मतलब वो बेबी के बारे में सोच रहे हैं। <laughs> बहुत, मैं कह रही हूँ बहुत शरारती है, इन्हें संभाल लो। <laughs> ये थी आज की एक बहुत ही मतलब हंसमुख सी रीडिंग, बड़ी नॉटी सी थी ये रीडिंग जो बहुत टाइम बाद आई है। आई होप आप सबको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो लाइक ज़रूर कमेंट जरूर करिएगा। अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा, हरि बोल, राधे राधे पायल टू। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं आपके स्पाउस जब रोमांटिक मूड में होंगे लेकिन आप बड़े Childish मूड में होंगे तो वो आपसे कैसे रोमांस करेंगे। पाइल वन तो इतनी बढ़िया आई है ना, मतलब <laughs> कोई कोई वही नहीं है, मेरे पास तो शब्द ही नहीं है। बहुत हंसमुख रीडिंग आई है और बड़ी रोमांटिक आई, बड़ी नॉटी आई है। तो पाइल टू आपको भी देखते हैं आपके हस्बैंड कैसे होंगे, मतलब वो बड़े नॉटी होंगे, नॉटी होंगी मी आपकी वाइफ, आपके हस्बैंड नॉटी होंगे या बड़े शाय से होंगे, क्या होगा, मतलब कैसे वो रोमांस करेंगे जब आप बड़े Childish मूड में हुआ करोगे ना तब। <clears throat> चलिए सबसे पहले हम भगवान का नाम लेते हैं, फिर उस पर रीडिंग को शुरू करते हैं, ठीक है। ओके, Nine of cups, two of swords, ace of coins, the three of swords. Okay. हम्म पता क्या है, आप जैसे यहाँ पे वही चीज़ आई थी एंग्री मूड, ठीक है, एंग्री मोड में हो अभी आप, किसी बात पे बहुत गुस्सा आ रहा है, आज का दिन बड़ा ख़राब गया आपका, कोई भी रीज़न हो सकता है, किसी से कहा सुनी हो गई, किसी ने कुछ बोल दिया, किसी की कोई बात वर्ड सेंटेंस हर्ट कर गया, बट ये जो भी है ये बाहर ही हुआ है, मतलब घर पे नहीं हुआ ये कुछ, ये बाहर ही बाहर हुआ है। तो अभी उन्हें ना, जैसे if you love sweets, rasgulla, कुछ गुलाब जामुन, लड्डू, जैसे जो गोल शेप में जो भी मिठाइयाँ आती हैं, कोई भी ऐसी चीज़ आपको मिठाई में पसंद हो अगर, तो वो आपके लिए लेकर आए हैं। कुल्फ़ी भी हो सकती है, ठीक है, वो ले लेकर आए हैं और आज आपने मना कर दिया, you rejected, nine of wands के साथ मना कर दिया, मेरा मन नहीं है। करेक्ट है, ये क्या हुआ? उन्हें समझ नहीं आया, उन्हें बिलीव नहीं हुआ कि ये आपकी फेवरेट चीज़ है और आप इसे मना कर रहे हो। कह रहे हैं समथिंग इज़ वेरी रॉन्ग, कुछ तो गलत हुआ है, मतलब कुछ ऐसा है जो बहुत गलत है। क्या हुआ, क्यों, तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी? नहीं तो डॉक्टर के चलते हैं अभी, अगर तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है तो। तो आप कह रहे हो नहीं ऐसा कुछ नहीं है, बस मेरा मन नहीं है। यार मन नहीं है मतलब आप कह रहे हो नहीं है ना मन, यार तुम ज़बरदस्ती करोगे क्या अब? अच्छा ठीक है, नहीं कर रहा ज़बरदस्ती, लेकिन एटलीस्ट टेल मी कि क्या हुआ है, कि, कि किस पे गुस्सा आ रहा है, मैं तो नहीं हूँ ना। <laughs> उन्होंने कहा तिरछी नज़रों से उनको देखते हो और वो कह रहे हो अच्छा अच्छा ठीक है सॉरी, जिस पे भी गुस्सा आ रहा है ठीक निकाल लो, कोई बात नहीं, जब थोड़ा गुस्सा शांत हो जाए, जब मन करे बात करने का कर लेना। दूसरे रूम में चले जाते हैं वो, और आप अपने आप आते हो रूम में अपनी कुछ चीज़ें देखने के लिए, अपनी कुछ प्यार की चीज़ें देखने के लिए, तो आप अपने कपड़े कुछ रख रहे होते हो अटैची में या फिर बैग में। कह रहे कहाँ जाने का प्लान हो रहा है, आप कह रहे हो कहीं नहीं, बस ऐसी नहीं, कहीं जाने का तो प्लान हो रहा होगा ना। हाँ, सोच रही हूँ कि थोड़ा मम्मी के घर हो आऊँ। अच्छा ठीक है, कब जाना है? सोच रहा हूँ अभी निकल जाऊँ। क्या अभी? ये ये, ये समय नहीं है, इट्स नॉट सेफ, इवनिंग हो चुकी है, हम कल सुबह निकल लेंगे। इतनी इतनी भी जल्दी क्या, थोड़ा बता दें तो क्या मुझे मेरे घर में ही बताने की ज़रूरत पड़ेगी? अरे यार, इसमें मेरा तेरा क्या हो गया? क्या बात हुई है? कोई ऐसी प्रॉब्लम है जो वहाँ जाकर ही सॉल्व हो सकती है, या फिर यहाँ भी कुछ सॉल्व करके जाओगे? देखो ऐसे करोगे ना तो मेरे को तो फिर बुरा लगता है, मैं साफ़ कह रहा हूँ, मैं साफ़ कह, मेरे को मेरे को बुरा लगता है। मैं मेरे पास यहाँ आके बैठो बैठो, बिठाया आपको। अब आप देख रहे हैं कि क्या बात हो गई है, आप ना अपनी आँखें ऊपर नहीं कर रहे हो, तो आपके फेस को ऐसा हाथ लगाते हैं और कह रहे हैं अच्छा जी अभी मुझे क्या करना पड़ेगा आपकी आँखों को अपनी तरफ करने के लिए, बताइए ज़रा थोड़ा सा, आपका भी दीदार करने के लिए हमें क्या जतन करने पड़ेंगे। <laughs> तो आपको थोड़ी हँसी आती है और कह रहे हैं अच्छा अच्छा चलो एटलीस्ट तुम हंसे तो। अच्छा आप बताओ क्या बात हुई है? तो आप बता देते हो कि किसी से कहा सुनी ऐसी वैसी थोड़ी ज़्यादा बड़ी वाली हो गई और अच्छा नहीं लगा, मतलब किसी के वर्ड्स आपको चुभ गए बेसिकली, ठीक है। कह रहे हैं कि अच्छा अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, इसमें इसमें कौन सी बड़ी बात है, हो जाता है कभी कभी। बड़ी बात है यार, मतलब तुम नहीं समझोगे ना। वो कह रहे हैं मैं सब समझ रहा हूँ, मैं सब समझ रही हूँ, लेकिन इतना सोच सोच के सोच सोच के अपना मूड भी ख़राब करना, अपने लोगों का भी मूड ख़राब करना और फिर जल्दबाजी में इधर उधर भागना, वो भी तो ठीक नहीं है ना। अगर तुम अपनी मम्मी के घर जाओगे और मम्मी तुम्हें ऐसे इतने सैड मूड में देखेंगी तो उनको कैसा फील होगा कि मेरी बेटी या मेरा बच्चा ऐसे सैड मूड से आया घर से अपने घर। ये गल ये उनको अच्छा लगेगा? तुम मेरे को एक बात बताओ, आप कहते हो नहीं, तो फिर पहले तो मूड अच्छा करो ना अपना, फिर उसके बाद चलते हैं, फिर उसके बाद जाने का कोई मतलब बनेगा। तो ठीक है, अभी आप बड़ा उनको ना बड़े प्यार से उनके छाती पे सर रखा आपने और उन्होंने आपको बिल्कुल अपने आगोश में, अपने बाहों में भर लिया और आपको बड़े प्यार से आपके गालों को ऐसे हाथ लगा रहे हैं और आप उनके हाथ को ऐसे हटा रहे हो। क्या है तुम्हें हर टाइम ना छेड़खानी करनी आती है, तुम मेरे को हाथ लगाओगे ना मैं तुम्हें काट लूँगी। <laughs> तो मैं काट लूँगा। तो कह रहे हैं अच्छा ठीक है, वो भी मुझे चलेगा। तो वो आपको हाथ लगा रहे हैं और आपने उनको काट लिया। यहाँ पे पता नहीं क्यों बाइटिंग एनर्जी मेरे को पाइल वन में भी आई और पाइल टू में भी आई। भाई क्या बात है भाई, सारे कट्टों वही हो रहे हो। <laughs> सारे कट्टों बन रहे हो हैं। तो अभी हो गया ना, ऐसे तो तेज़ मुझे लगा नहीं ज़्यादा ना पंगे मत लो मेरे से, पंगे मत लो मेरे से। अच्छा अच्छा ठीक है, सॉरी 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 सॉरी। आपके कमर पे ऐसे हाथ रख लेते हैं और आपके लोग हटाओ, मेरे को गुदगुदी हो रही है। ऐसे तुम्हें गुदगुदी हो रही है फिर तो मैं पूरा पकड़ लेता हूँ। <laughs> हाँ कह रहा हूँ परेशान मत करो यार तुम, मेरे को, मेरे को तो ऐसे ना आना ही नहीं है। अच्छा अच्छा सॉरी ठीक है, मेरे दोनों हाथ ऐसे हैं, तुम आराम से मेरे को पकड़ के बैठे रहो, लेटे रहो आराम से, मैंने तुम्हें कुछ नहीं छेड़ना, कुछ नहीं करना, ठीक है। अब कह रहे हो हाँ, मतलब ऐसे भी कोई बैठता है, मैंने तुम्हें इतने प्यार से पकड़ा हुआ है, तुम मेरे को पकड़ नहीं सकते। अरे यार तो एक तो तुम्हारे mood swings, oh my God, मैं कैसे संभालूँ तुम्हारे मूड स्विंग्स को, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ है, क्या हो रहा है ये, है आपके जो हो रहा है ना बस आ, अपने आप देख लो, हैंडल करो अपने आप, जो हो रहा है ना हैंडल करो, ज़्यादा चूच पड़ करने की ज़रूरत नहीं है मेरे सामने। अच्छा ठीक है। <laughs> अभी आराम से आप उन्हें पूरी आप बीती सुना रहे हो, सुनते सुनते उनको ना उबासी आ जाती है और आप कहते हो अच्छा मतलब तुम मुझसे बोर हो रहे हो। अरे यार मतलब मेरे को उबासी भी नहीं आ सकती, तुम्हें तुम बोलते जाओ मैं सुनता रहूँगा, ठीक है, मैं सुनता रहूँगा। सुन रहे हैं सुन रहे हैं सुन रहे हैं। अब एक पॉइंट पे क्या हुआ कि ना उनको ऐसा लगा कि ना आपको भी नींद आ रही है, तो उन्होंने ऐसा करा, आपका सर के पीछे हाथ रख लिया जिससे कि एक सहारा आपको मिले, या फिर आपको अपनी लैप पे लेटा लिया और फिर ना आपके फोरहेड को ऐसे ऐसा सहलाने लग गए और आपके ना बालों पे उन्होंने हल्का सा ध्यान दिया, आपके बालों को खोल दिया या आपके बालों पे हल्का सा ध्यान दिया, तो कह रहे हैं यार तुम्हारे बाल थोड़े अजीब से हो रहे हैं, रफ से हो रहे हैं, क्या हुआ? आप कह रहे हो हाँ आजकल हेयर केयर नहीं हो पा रही ना अच्छे से, ध्यान नहीं रख पा रही मैं। हाँ ध्यान की बात अलग है, टेंशन तुम्हारे फेस पे ज़्यादा नज़र आ रही है, टेंशन से भी हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, ध्यान दो अपना, बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हो तुम। और इतनी इतनी छोटी छोटी बातों की टेंशन कौन लेता है? जिसके साथ बोलना तुम्हें पसंद नहीं मत बोलो, किसी को ज़्यादा सफाई देने की ज़रूरत नहीं है, किसी की वजह से अपना मूड ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है। और कल जाना है ना मम्मी के, जाना है ना, अगर हाँ तो बस फिर अच्छे अच्छे से बन के जाओ, जैसे कि मम्मी पापा दोनों खुश हों। हाँ ठीक है, आप ऐसा बात कर रहे हो हल्का हल्का क्या है, आप ना उनको ऐसे ऐसा हाथ लगा रहे होंगे, ऐसे लेटे हुए हो तो कभी आप उनका ऐसे हाथ लगा रहे हो, कभी ऐसे हाथ लगा, आपके हाथों की ना टच को महसूस करके ना उन्हें बड़ी खुशी हो रही है। जैसे होता है ना छोटे बच्चे ऐसे टच करते तो बड़ा अच्छा लगता है, बिल्कुल आके ऐसे सॉफ्ट सॉफ्ट हैंड्स उन्हें अपने फेस पर बड़े प्यारे लग रहे हैं। प्यार तो बड़ा आ रहा है, मन तो कर रहा है आपके हाथों को चूमने का, लेकिन अगर ये करेंगे ना तो आप पक्का हट जाओगे उनके पास से। तो अभी ना हल्का हल्का ना आपका ऐसा हाथ गिरने लग जाता है तो आपका हाथ ना ऐसे आपके पेट के ऊपर या आपके छाती के ऊपर ऐसा रख देते हैं और ऐसा पकड़ लेते हैं और हल्का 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 ना आपके आँखों को हल्का हल्का ऐसा चलाते हैं, मीन्स आपके आपको सुलाने की कोशिश करते हैं। अब आप सो जाते हो। अब जब आप सोए हुए हो ना, बिल्कुल गहरी नींद में, मतलब एकदम जैसे होता है ना कि वो जो दस मिनट वाला नैप आ जाता है एकदम, जब हम बहुत थके होते हैं तो एकदम रोने के बाद हम सो जाते हैं, तो बिल्कुल ऐसा होश नहीं होती, फिर थोड़ी देर बाद उठते हैं तो बिल्कुल ऐसा, वैसे रोए तो नहीं होगे लेकिन हाँ मूड ख़राब होगा। तो थोड़ा सो गए और वो आपको देख रहे हैं, उनका मन कर रहा है आपके फोरहेड को किस करने का, उनका मन कर रहा है आपको ना मतलब बिल्कुल निहारने का, है ना, बिल्कुल। <laughs> और बहुत प्यारे लग रहे हो। आज इतने वक्त बाद एक उनको ऐसा पल मिला है जहाँ वो आपको शांति से नोटिस कर सकते हैं। बस वो आपको देखे जा रहे हैं और जैसे ही आपकी नींद खुलती है, क्या आप देखते हो आपके स्पाउस आपको कॉन्टीन्यूसली देख रहे हैं और आप कह रहे हो क्या है, अपनी आँखें मसलते हुए क्या है, तुम क्या देख रहे हो। आपके हस्बैंड कह रहे हैं कि मैं देख रहा हूँ कि मेरी वाइफ कितनी स्वीट और कितनी सुंदर है। <laughs> मेरे हस्बैंड कितने प्यारे, कितने सुंदर है। अब क्या नहीं, मैंने क्या बोला, अरे मैं नींद में हूँगा तो नींद के खुली आँखों से आती है? नहीं नहीं खुली आँखों से नहीं, अरे मैंने कुछ ऐसी नींद आ रही होगी, नींद नींद में बोल दिया, हाँ ठीक है मैं सब समझती हूँ। वैसे यार बड़ा मज़ा आया तुम्हारी गोदी में सो के, मेरा मन कर रहा है तुम्हें अपना पिल्लो बना के सो जाऊँ। <laughs> वो कह रहा मैं रेडी हूँ। <laughs> तो यहाँ पे जैसे ही आप उठने लगे, वो कह रहे ओए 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 क्या क्या कोई कुछ मतलब मेरी फ़ी भी, भी होती है भाई, फ़ी क्या भाई, कुछ कुछ एनी एनीथिंग कुछ भी। अच्छा इधर आओ। उनके गालों को इतना तेज़ी से पकड़ते हो ना और उन्हें बिल्कुल अपने सीने में ऐसे भर लेते हो और उन्हें छोड़ नहीं रहे होते, तो यहाँ पे वो बहुत हँसते हो और आप उनको गुदगुदी भी करते हो। अगर ये वो कह रहे बहुत गलत बात है ना, ये बहुत गलत बात, दिस इज़ वेरी रॉन्ग ना, तुम बहुत शरारती हो। तो कह रहे हैं आप कि तुम्हारी वजह से इतनी शरारती हुई हूँ मैं, इतना शरारती हूँ, तुम पहले नहीं थी, पहले नहीं था, तुमने आके मुझे बिगाड़ा है। अब मम्मी पापा के पास जाऊँगी ना, जाऊँगा तो तुम्हारी कंप्लेंट करनी है मैंने कि इन्होंने मेरे को बिगाड़ दिया है, बहुत गंदे हैं ये, बहुत गंदे। हाय गंदा, मैं गंदी हूँ और तुम क्या, तुम मेरे से ज़्यादा गंदे हो। <laughs> तो यहाँ पे जैसे आप जा रहे होगे ना, हल्का सा आपका नाम लेकर ना आपको कहते हैं कि आज मज़ा आ गया, तुम्हें तो पता भी नहीं चला। क्या क्या पता नहीं चला? कुछ नहीं, राज को राज रहने दो। <laughs> यहाँ वो आपको थोड़ा डराते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, उन्होंने बस आपको स्टेयर करा होगा। तो वो कभी-कभी ना ऐसे आपको बोला करेंगे जिससे कि ना आप थोड़ा-थोड़ा सा अचंभित हो जाया करोगे, लेकिन आ, यस इस तरीके की रीडिंग आई है ये कि जहाँ वो थोड़ा रोमांटिक मूड में थे, लेकिन उन्होंने खुद पे बड़ा कंट्रोल किया कि अगर वो ज़्यादा रोमांटिक मूड तो आप पक्का गुस्सा हो जाओगे, पहले ही बड़ा मूड ख़राब है आपका तो आपका मूड ज़्यादा ख़राब ना हो, इसीलिए वो थोड़ा सा शांत रहते हैं और बस आपके Childish मूड को, आपके Childish वेज़ को you know handle करते रहते हैं, करते रहते हैं, आपकी बातों को सुनते रहते हैं और सुनते सुनते जब आप मतलब बोलते बोलते जब आप सो जाते हो तो आपको फिर वो आराम से निहारते हैं, ठीक है, जो कि उनकी लाइफ के बेस्ट मोमेंट्स में से होगा। सो, ये थी आज की एक बहुत ही प्यारी रीडिंग। I hope आप सबको बहुत अच्छी लगी होगी अपनी रीडिंग। अगर अच्छी लगी और आप सच में इतनी Childish हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। इस पूरी रीडिंग में आपको सबसे अच्छा पॉइंट अपने हस्बैंड वाइफ का क्या लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। सो, अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा, हरि बोल, श्री राधे।